पंच तत्व सिर्फ पांच अगर उन्हें इतना सारा खेल खेलना है केवले क्या दो रूप नहीं इन्होंने अर्बो खर्बो रूप लिये हैं अगर ये सब होना है अगर ये दूसरे गुणों ये संभावनाओं को ग्रहन नहीं करें तो आप इन पांचों से इतने सारे रूप नहीं रच सकते ये स्वभाव से ही ग्रहन शील है जिस हावा को आप सांस में लेते हैं, जो भोजन आप खाते हैं, जो पानी आप पीते हैं हम बाकी दोनों को छोड़ रहे हैं क्योंकि आपके पास उनका ज्यादा अनुभब नहीं है आज हम जानते हैं कि हम उन्हें प्रभावत कर सकते हैं सिर्फ विचार, भावना, नियत या उर्जा से हम पानी का गुण बदल सकते हैं हम हवा का और भोजन का गुण बदल सकते हैं सिर्फ अपने विचार, भावना या नियत से तो आपके भीतर के ये पंच तत्व जिनसे ये शरीर बना है इन पर गहरे प्रभाव हैं और जानकारी की एक खास परत जिसे हम आम तोर पर कार्मिक पदार्थ कहते हैं इकठी हो जाती है इसके बिना ये तत्व आपके भीतर एक खास तरीके से पेश नहीं आ सकते थे ये एक सा होता अगर अलग अलग जानकारियां इकठी नहीं होती तो हर इनसान एक सा होता देखे अगर आप एक केला खाती हैं तो आप एक महिला बन जाती हैं केला महिला बन जाता है, इन में से कोई खाता है तो वो पुरुष बन जाता है, अगर गाय खाती है तो वो गाय बन जाता है, वही केला. केले में इतनी समझ नहीं है कि वो खुद को पुरुष, स्त्री, गाय या कुछ और बना सके. आपके भीतर जानकारी का एक संग्रह है जो केले को एक औरत, मर्द, गाई या हाथी या किसी और रूप में बदल देती है आप जिसे मैं कहते हैं, वो सूचना या जानकारी का एक संग्रह है और मूल रूप से ये आपके साथ तत्वों के माध्यम से चिपकी हुई है क्योंकि यहां तत्वों के सिवा और कुछ नहीं है तो इनकी शुद्धी का मतलब है कि आप इने साफ कर रहे हैं और इसे एक अठा की गई जानकारी या कार्मिक पदार्थ से मुक्त कर रहे हैं अगर ऐसा ना किया तो आप एक मजबूत शक्सियत तो होंगे पर कभी ये नहीं जान सकेंगे कि आप उन सीमाओं से परे कैसे जा सकते हैं जो आपने खुद के लिए बना रखी है ये सीमा अस्तित्व ने नहीं बनाई ये सीमा खुद आपने अपने लिए बनाई है अगर आप उस सीमा से पार नहीं जा सकते जो आपने बनाई है तो ये जीने का मुर्खता पून्ट तरीका होगा आप अंजाने में ही सीमा रच लेते हैं और कुछ समय के बाद दावा करने लगते हैं मैं तो ऐसा ही हूँ आपने अक्सर लोगों को ये कहते सुना होगा आप उन्हें किसी सीमा से पार जाने को कहें नहीं, मैं तो ऐसा ही हूँ आप ऐसे नहीं है आपने खुद को ऐसा बना लिया है ये सफाई तब महत्वपूर्ण हो जाती है जब आप खुद को इन सीमाव से पार ले जाकर आजादी या मुक्ती को ही अपने जीवन का लक्ष चुन लेते हैं अगर आप एक ठोस गेंद बनना चाहते हैं तो आपको सफाई की जरा भी जरूरत नहीं है कार्मिक प्रक्रिया को ठोस में बदलने से आप कड़े बन जाएंगे कड़ापन आपके जीवन में बहुत दुख लाएगा बहुत दुख आपको किसी आफ़त की जरूरत नहीं है आप खुदी एक आफ़त हैं आपको किसी बहारी सायता की जरूरत नहीं इसे सेल्फ हेल्प कहते हैं ज्यादतर लोग अपने दुखों के निर्मांट के लिए सेल्फ हेल्प पर हैं किसी को उन्हें छेडने की जरूरत नहीं होती आखरी बार किसी ने आपको कब छेड़ा था ऐसा आखरी बार कब हुआ? शायद स्कूल के दिनों में किसी ने ऐसा किया होगा उसके बाद कोई भी वैसा कुछ करने में दिल्चस्पी नहीं रखता आप में से तकरीबन सभी लोगों को कभी किसी ने खंजर या तलवार नहीं गुसाई ज्यादा से ज्यादा किसी ने सुई या उंगली से छेड़ा होगा लेकिन आप में से ज्यादातर लोगों को पिछले 10, 15 या 25 सालों में किसी ने सुई या उंगली से भी नहीं छेड़ा क्योंकि हर किसी को आप से डर लगता है तो कितना आप जितने दुख से होकर गुजरते हैं अगर आप उसकी मातरा देखें गुसा, डर, नफर, जलन आप जिससे भी होकर गुजरते हैं जो भी कश्ट जहिलते हैं बाहरी चीजों की वज़े से कितना दुख हो रहा है और आपने खुद कितना दुख पैदा किया है अगर आप गौर करें तो पता चलेगा कि बाहरी चीजों की वज़े से पैदा दुख नाम मातर भी नहीं है नहीं नहीं मेरी सास नहीं सका मेरे बॉस नहीं सका वो जो भी कह रहे हूं वो आपको चाकू तो नहीं घुसा रहे कोई आपको शारेरिक कश्ट तो नहीं दे रहा न जब तक आप मिडल इस्ट में ना हो ज्यादतर लोगों के साथ ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तो बाकिस अब आपका खुद का ही बनाया हुआ है ऐसा इसलिए क्योंकि ये छाप इतनी गहरी है कि आप मजबूरन अपनी आदतों के अनुसार पेश आते हैं हजारों बार वैसे ही परिस्थितियां आ चुकी हैं लेकिन अगर फिर से वही होता है तो आप वही एक जैसी प्रतिक्रिया देते हैं एक स्थर की जागरूकता की जरूरत होगी आपको एक हद तक जख्चोरने की जरूरत होगी तभी आपको चलक तरह से रिस्पॉंड कर पाएंगे तो भूत शुद्धी का मतलब है इस प्रक्रिया को बहुत ही बुनियादी स्थर पर करना अगर हम सुभा के समय आपके मन को साफ करें तो दुपहर तक आपके मन में फिर से पूरी नई दुनिया बन जाएगी ये तरीका काम का नहीं है यही वज़ा है कि यौगिक प्रणाली में आपके मानसिक धाचे को कोई महत्व नहीं दिया जाता आप क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं वो इसकी परवा नहीं करते हैं क्योंकि अगर हम आज इसे बदल भी देंगे तो आप कुछ समय बात फिर से इसे बदल कर कुछ और बना देंगे हम केवल शरीर में दिल्चस्पी रखते हैं इसलिए योग में हर चीज़ को शरीर कहा गया है भौतिक शरीर, मांसिक शरीर, उर्जा शरीर वगरा लेकिन मन नहीं क्योंकि आपके भीतर मन का जो खेल चल रहा है जिसे आप इतनी एहमियत देते हैं उसका कोई महत्व नहीं है आपके भीतर जमा सूचना के आधार पर आपके जो भी कर्म है, आपका जो भी संसकार है आप उसके अनुसार ही सोचते हैं, महसूस करते हैं आपकी भावनाएं वैसी चलती हैं सब कुछ उसके अनुसार ही होता है तो हमारी दिल्चस्पी जड़ पर काम करने में है अगर आप पेड़ की छटाई करते हैं तो वो फिर से उग जाएगा अपकी बार और भी तेजी से बढ़ेगा तो छटाई करने का कोई मतलब नहीं है अगर आप जड़ काट देते हैं तो पेड़ मर जाएगा तो कार्मिक छाप की जड़ तत्वों में ही छिपी है वो सबसे बुनियादी पहलू है दूसरे पहलूओं की तुलना में इसे कहीं ज्यादा सावधानी से करना होता है तो अक्सर चूंकि अधिकतर लोग अपना पूर्ण रूपांतरण नहीं चाहते वो बस थोड़ा सा बदलाब चाहते है वो खुद को खोना नहीं चाहते भूत शुद्धी मतलब आप खुद को खोना चाहते है चाहे वो अच्छा, बुरा, सुन्दर यबत सूरत जो भी है, आपको इससे फर्क नहीं पड़ता आप वो सब खोना चाहते हैं, जो आपने रचा है ताकि ईश्वर का स्रिजन आपके भीतर खड़ा होकर चमक उठे इसके लिए आपको थोड़ा काम करना होगा आपको बुनियादी भूठ शुद्धी सिखाई गई है अगर आप भूठ शुद्धी को गंभीर तोर पर करना चाहें तो आपका पूरा जीवन बस यही बन जाएगा ये कोई ऐसी चीज नहीं होगी जिसे थोड़ा बहुत कर लें तो अगर आप भूठ शुद्धी का छोटा सा संसकरण भी करते हैं तो आप देखेंगे कि ये आपके जीवन में स्थाई बदलाव लाता है और वापस पुराने धर्रे पर जानी की प्रवृति नहीं रहती जो कि महत्वपूर्ण है वरना सबकुछ तीन दिन के लिए बदलता है और फिर पुराना धर्रा वापस आ जाता है कुछ समय बाद आपके साथ ऐसा नहीं होगा अगर आप अपनी साधना में भूठ शुद्धी को भी शामिल कर लेते हैं पंच भूत अराधना एक बिलको ललक प्रक्रिया है वो एक अनुष्ठान है जो लोग साधना नहीं करना चाहते बस ऐसे लोगों को थोड़ा लाब पहुचाने के लिए अनुष्ठान की ये एक सुन्दरता है अनुष्ठान की यही सीमा भी है कोई दूसरा आपके लिए अनुष्ठान कर सकता है आपको कोई साधना करने की जरुरत नहीं है बस बैठ कर उसका लाब लीजिए पर यदि वो ऐसा नहीं करते तो आपको उसका लाब नहीं मिल सकता मान लेते हैं कि हम पंच भूत अराधना नहीं करते तब आपको वो नहीं मिल सकता तो अनुष्ठान में ऐसा ही होता है इसके सुंदर्ता यही है कि जो लोग इसके बारे में कुछ नहीं जानते वो भी इसका लाब पा सकते हैं इसके साथ ही जो लोग इसे करते हैं अगर वो इसे ठीक से नहीं करते तो आपको इसका लाब नहीं मिलेगा अगर वो अनुष्ठान करते ही नहीं तो वो फाइदे आपको कभी नहीं मिलेंगे लेकिन अगर आप खुद भूट शुद्धी का अभ्यास करते हैं और इसे बनाए रखते हैं तो समय के साथ आप देखेंगे कि इसके प्रभाव को नकारा नहीं जा सकता और सबसे बड़ी बात ये जो भी करें बले ही अभ्यास छोटा साई क्यों नहीं हो इसका प्रभाव कभी पलटता नहीं है ये भूट शुद्धी का एक एहम पहलू है अगर आप छे महीने तक योगासन करते हैं और फिर पूरे साल कुछ नहीं करते तो सब कुछ वैसे ही हो जाएगा जैसा पहले था आपने छे महीने तक प्राणायाम किया अगर ये शक्ती चलन क्रिया की तरह ताकतवर है तो इसका असर दिखेगा लेकिन अगर आप इसे कुछ समय के लिए नहीं करते तो इसका असर जाने लगेगा आप ध्यान करें कुछ समय के लिए शून्य ध्यान करें अगर आपने कुछ समय के लिए इसे नहीं किया तो इसका प्रभाव जाने लगेगा लेकिन भूठ शुद्धी की प्रकृती ऐसी नहीं है अगर आप इसे करते हैं तो आपको कुछ भी होता हुआ नहीं दिखेगा. क्योंकि यह प्रक्रिया बहुत बुनियादी और धीमी है. पर चाहे जो भी हो, यह वापस नहीं जाएगा. यह आपके साथ रहेगा. जब तक आपका शरीर रहेगा. यह साथ रहेगा. ये जाएगा नहीं क्योंकि ये बहुत बुन्यादी स्तर पर है यही भूच शुद्धी का महत्व है